Hello everybody, class 11th economics के अंदर आपका एक बार फिर से स्वागत है। चैप्टर सिक्स चल रहा है, अपकिरण के माप या कह लो परिक्षेपण के माप, और इसकी तीन वीडियो के अंदर अपन ने देख लिया है विस्तार अर्थात रेंज क्या है और चतुर्थक विचलन क्या है। अब चतुर्थक विचलन के अंदर मैंने आपको व्यक्तिगत श्रेणी, खंडित और अखंडित तीनों ही तरह की श्रेणियों के अंदर चतुर्थक विचलन आपको बता दिया है। आज अपन अपना नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, माध्य विचलन। तो माध्य विचलन क्या होता है? माध्य विचलन का मतलब होता है किसी समंक श्रेणी के विचलनों का माध्य। अर्थात यदि अपन को माध्य विचलन निकालना है, इसका मतलब होता है सबसे पहले आप केंद्रीय प्रवृत्ति के माप में से कोई सा भी एक माप निकाल लीजिए, चाहे वो समांतर माध्य हो, चाहे वो मध्य का हो, चाहे बहुलक। फिर इन समांतर इन माध्यों से आपको क्या करना है, विचलन निकालना है, और इन विचलनों का योग करके यदि हम उसका माध्य निकालते हैं तो उसको माध्य विचलन कहते हैं। तो माध्य विचलन जिसको अपन मीन डेविएशन कहते हैं, ये माध्य, मध्यिका या बहुलक किसी से भी निकाल सकते हैं। अर्थात माध्य, मध्यिका और बहुलक के विचलनों का जो माध्य होता है उसे ही माध्य विचलन या मीन डेविएशन कहते हैं। माध्य, मध्यिका या बहुलक से विचलन निकालना, फिर विचलन के योग का जो माध्य होता है उसे ही माध्य विचलन कहते हैं। एज ए फॉर्मूला यदि अपन इसको लिखना चाहें तो अपन लिख सकते हैं सिग्मा डी ओपन एन। अब यहाँ पर ये डी क्या है? डी होता है जो भी अपन ने माध्य से विचलन निकाला है, या तो अपन ने समांतर माध्य से विचलन निकाला होगा, या मध्यिका से विचलन निकाला, या बहुलक से विचलन निकाला है, उन विचलनों का योग उसको कहते हैं सिग्मा डी। अब आपको लग रहा होगा कि दो लाइन इस तरह से क्यों खींची है। डी के दोनों, डी मतलब विचलन, और विचलन के दोनों तरफ खड़ी लाइन का मतलब होता है हमने बीजगणितीय चिन्हों की उपेक्षा की है। बीजगणितीय चिन्हों की उपेक्षा जब अपन माध्य विचलन निकालते हैं, अर्थात जब विचलन निकालते हैं तो विचलन निकलेगा x के जो मान है उसमें से आपको केंद्रीय प्रवृत्ति के माप को घटाना है। या तो आप x में से x बार को घटा दीजिए, या x में से m को घटाइए, या x में से z को घटाइए। अब जब अपन x में से x बार या x में से z या x में से m घटाते हैं, उस वक्त जो आंसर आता है उसमें अपन को चिन्हों की उपेक्षा करनी है, उनकी अवहेलना करनी है, बीजगणितीय चिन्हों की अवहेलना होगी। हमारा आंसर प्लस में आता है या माइनस में आता है उसके, उससे हमें कोई लेना देना नहीं रखना होगा। तो ये माध्य विचलन निकालते वक्त ये बात हमें अच्छे से याद रखनी है। आगे अपन पढ़ेंगे माध्य विचलन के दोष, उसके अंदर ये दोष भी आएगा कि माध्य विचलन के अंदर हम बीजगणितीय चिन्हों की उपेक्षा करते हैं, लेकिन हमें बीजगणितीय चिन्हों की उपेक्षा करनी होगी। तो माध्य विचलन होता है, एक बार फिर रिपीट करती हूँ, माध्य विचलन का मतलब होता है सबसे पहले आप माध्य निकाल लीजिए, फिर उसका जो के मूल्य है उससे विचलन निकाल लीजिए, फिर विचलनों का योग करके उसको राशियों की संख्या से भाग दे दीजिए, अर्थात माध्यों का विचलन पहले निकलेगा, फिर विचलनों के योग का जो माध्य निकलेगा या औसत निकलेगा उसे ही अपन माध्य विचलन या मीन डेविएशन कहते हैं। यहाँ पर बीजगणितीय चिन्हों की उपेक्षा की जाती है और इसके लिए अपन को उसके दोनों तरफ इसको जो दो लाइन खींचते हैं खड़ी रेखा, उसको मॉड्यूल्स कहते हैं। मॉड्यूल्स का मतलब होता है हमने साइन को इग्नोर किया है, उपेक्षा की है, अवहेलना की है। इसे प्रथम अपकिरण घात भी कहते हैं। माध्य विचलन का अन्य नाम है प्रथम अपकिरण घात। इसमें विचलनों का माध्य निकलता है, इसलिए इसको मीन डेविएशन कहते हैं। माध्य विचलन का नाम माध्य विचलन इसलिए क्योंकि इसमें पहले विचलन निकालते हैं, फिर विचलनों का पुनः अपन माध्य निकालते हैं, इसलिए इसको माध्य विचलन भी कहते हैं। अब जब आप माध्य विचलन निकाल रहे हैं तो क्वेश्चन आता है, जैसे एग्जाम में आपका क्वेश्चन आया कि एक आंकड़े दे दिए और कह दिया कि आप इसका माध्य विचलन निकालिए, तो क्वेश्चन अपना ये है कि हम माध्य विचलन जब निकाल रहे हैं तो हम केंद्रीय प्रवृत्ति के किस माप का यूज़ करें, मीन, मोड या मीडियन। तो हम तीनों में से किसी भी माप का यूज़ कर सकते हैं। माध्यों का चुनाव मीन, मोड, मीडियन किसी को भी अपन यूज़ कर सकते हैं, बट मीडियन को यूज़ करना सबसे अच्छा रहता है, सबसे बेस्ट सर्वश्रेष्ठ रहता है मीडियन को यूज़ करना। क्यों? क्योंकि इसमें विचलनों का योग कम आता है और जितना कम विचलनों का योग आएगा तो हमारा आंसर उतना ही परफेक्ट होगा, शुद्धता हमारी उतनी ही अधिक होगी। मैंने आपको बता दिया है कि डी के दोनों तरफ जो विचलन निकालते हैं, विचलन के दोनों तरफ हम खड़ी लाइन खींचते हैं, खड़ी लाइन को अपन मॉड्यूल्स कहते हैं। इसका मतलब है कि हमने चिन्हों की उपेक्षा की है। अब हम व्यक्तिगत श्रेणी, खंडित और अखंडित तीनों ही तरह की श्रेणी के अंदर अपन माध्य विचलन निकालना सीखेंगे। तीनों ही श्रेणी के अंदर फॉर्मूला लगभग सेम है, लेकिन जैसा कि हमें पता है कि व्यक्तिगत श्रेणी के अंदर आवृत्तियाँ नहीं होती है, फ्रीक्वेंसी नहीं होती है, जबकि खंडित और अखंडित श्रेणी के अंदर आवृत्तियाँ होती है। तो जब अपन फॉर्मूला बनाएंगे तो उसमें आवृत्तियों का यूज़ होगा। अभी अपन बात करेंगे सिर्फ व्यक्तिगत श्रेणी की। व्यक्तिगत श्रेणी से यदि हमको माध्य विचलन निकालना है तो उसके तीनों ही मेथड होंगे, अर्थात आप मध्यिका से माध्य विचलन निकालिए, आप समांतर माध्य से माध्य विचलन निकालिए, या आप बहुलक से माध्य विचलन निकालिए। यदि अपन ने मध्यिका से माध्य विचलन निकाल रहे हैं तो इसका फॉर्मूला होगा sigma D M upon N, अर्थात पहले अपन मध्यिका से विचलन निकाल लो, उसका योग करके उसमें राशियों की संख्या का भाग दे दीजिए। यदि आप समांतर माध्य से माध्य विचलन निकाल रहे हैं तो वही बात है, पहले समांतर माध्य निकालिए, फिर x में से x बार माइनस कर दीजिए, अर्थात विचलन निकाल दीजिए, फिर विचलन के योग में राशियों की संख्या का भाग दे दीजिए। या यदि आपको बहुलक से निकालना है तो पहले बहुलक की वैल्यू कर लीजिए, ज्ञात कर लीजिए, फिर बहुलक के अंदर क्या करो, x में से बहुलक माइनस कर दीजिए, जिससे डी जेड आ जाएगा। और इसमें भी वही अपन दोनों साइड इस तरह से खड़ी लाइन खींचते हैं, जिसका मतलब है हमने चिन्हों की उपेक्षा करी है और उसमें अपन राशियों की संख्या का भाग दे देंगे।
तो ये तो हो गया व्यक्तिगत श्रेणी में समांतर माध्य, मध्यका और बहुलक से माध्य विचलन निकालना। वैसे यदि एग्जाम में नहीं दिया है कि आप किससे माध्य विचलन निकालिए, तो आपका अच्छी बात ये रहेगी कि आप मध्यका से ही निकालिए, क्योंकि बहुलक से तो न के बराबर, मतलब बहुलक से तो अपन माध्य विचलन बहुत ही कम बार निकालेंगे या नहीं ही निकालेंगे, और एग्जाम में भी 99.99% कभी बहुलक से माध्य विचलन निकालना नहीं आता है। अक्सर अपन समा मध्यका से ही मध्यका से ही माध्य विचलन की गणना करेंगे। अब एक और चीज़ होती है कोफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन, अर्थात इसके लिए कोफिशिएंट का का निकालना है, माध्य विचलन का यदि अपन को गुणांक निकालना है, कोफिशिएंट मीन्स गुणांक, तो सबसे पहले तो आपको माध्य विचलन निकाल देना है। माध्य विचलन के अंदर यदि आप मध्यका का भाग देते तो मध्यका से निकल गया कोफिशिएंट, यदि आप बहुलक से आपने किया है तो बहुलक का भाग दे दीजिए, और समांतर माध्य से अगर जो आपने मीन डेविएशन निकालना है तो आप समांतर माध्य का भाग दे दीजिए। अर्थात हमने मीन डेविएशन किससे निकाला है उसी का अपन को भाग देना है, तो अपना कोफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन अर्थात माध्य विचलन का गुणांक ज्ञात हो जाएगा। अब एक एग्जाम्पल ले लेते हैं ताकि अपन को सारी चीज़ें समझ में आ जाए। एक व्यक्तिगत श्रेणी है, अब मैंने इसके अंदर क्या क्वेश्चन था कि निम्न व्यक्तिगत श्रेणी से मध्य का और समांतर माध्य का प्रयोग करते हुए माध्य विचलन निकालिए। तो आपको अच्छे से पता है कि जब अपन समांतर माध्य से समांतर माध्य निकालते हैं तो श्रेणी को आरोही अवरोही क्रम में जमाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन यदि अपन को मध्य का निकालना है, मीडियन निकालना है, तो हमको श्रेणी को या तो असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में जमाना होगा। चूँकि इस क्वेश्चन के अंदर अपन दोनों मेथड यूज़ करेंगे, समांतर माध्य से भी माध्य विचलन निकालेंगे और मध्यका से भी माध्य विचलन निकालेंगे, इसलिए मैंने श्रेणी को पहले आरोही क्रम अर्थात असेंडिंग ऑर्डर में जमा लिया है। तो यहाँ पर तो मैंने सीरियल नंबर डाल दिए वन से नाइन तक, ताकि मुझे पता चल जाए मेरी राशियाँ कितनी है, नौ, और मैंने इसको आरोही क्रम में जमा दिया है। ठीक है, व्यक्तिगत श्रेणी है, आवृत्तियाँ नहीं होगी। सबसे पहले मुझे समांतर माध्य और मध्य का निकालना है। क्यों? क्योंकि पहला स्टेप यही है कि समांतर माध्य निकाल लीजिए और मध्य का निकाल लीजिए, फिर समांतर माध्य से विचलन निकाल लीजिए और मध्यका से भी विचलन निकाल लीजिए। तो मैंने सबसे पहले समांतर माध्य निकाला है। व्यक्तिगत श्रेणी से समांतर माध्य निकालने का सूत्र आपको याद होगा, चैप्टर नंबर फिफ्थ में अपन अच्छे से पढ़ चुके हैं। समांतर माध्य बराबर राशियों का योग बटा राशियों की संख्या संख्या। तो मेरा राशियों का योग आ रहा है 504 और मेरी राशियों की संख्या है 9, तो 504 में 9 का डिवाइड करूंगी तो 56। इट मीन्स मेरा जो एक्स बार यानी समांतर माध्य मेरा 56 आ गया है। अब अपन को क्या करना है, विचलन निकालना है। विचलन किससे निकलेगा, एक्स में से मैं एक्स बार निकालूंगी, माइनस करूंगी, तो एक्स मेरा 45 है, 45 में से मैंने 54 निकाल माइनस किया तो आंसर आया माइनस इलेवन।
लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले बता दिया है, बीज गणितीय चिन्हों की उपेक्षा की जाएगी, हम साइन को नहीं देखेंगे, प्लस है या माइनस है, तो हमको आंखें बंद करके बिना प्लस माइनस किए सिर्फ माइनस करके लिख देना है, डिफरेंसेस यहाँ लिख देने। तो ये होता है एक्स माइनस एक्स बार, जिसको कि अपन डी, डी के दोनों तरफ खड़ी लाइनें खींचेंगे और सफिक्स के अंदर अपन लिखेंगे X bar, D X bar means ये होता है अपन ने निकाला है समांतर माध्य से डेविएशन। तो 45 में से, अ, अपन ने जो छप्पन माइनस किया, 47 में से छप्पन माइनस किया है, 49 में से 56 माइनस किया, तो ये आपका डी आ गया। फिर डी का अपन ने सम कर दिया डेविएशन का, तो इस इन सब की जो टोटल आई है वो 68 आ गई है। सिक्सटी एट क्या आ गया अपना, 68 आया है इसकी टोटल। यहाँ पर मैंने लिख भी रखा है 66 है, यहाँ पर ये 66 है, तो आपने इसका जो सम है वो लिख दिया है 66, और आप यहाँ पर लिख दीजिए इसकी जो सम है वो है 66, ठीक है। तो 66 आ गया है अपना सिग्मा डी एक्स बार, अर्थात हमने पहले विचलन निकाला और विचलनों का योग कर दिया। क्यों? क्योंकि हमारा जो समांतर माध्य से माध्य विचलन निकालने का फॉर्मूला है, सिग्मा मतलब योग, किसका योग, जो एक्स बार से अपन ने डेविएशन निकाला है, विचलन निकाला है, उसका, उसमें राशियों की संख्या। तो यहाँ पर मैंने समांतर माध्य से माध्य विचलन के लिए इसका योग लिख दिया छियासठ और उसमें नौ का भाग लगाया तो सात पॉइंट तीन तीन इसका आंसर आ गया। अब कोफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन निकालना है, तो मैंने आपको पहले ही बताया था जिस भी मेथड से आपने मीन डेविएशन निकाला है उसके अंदर आप क्या कर दीजिए, उस जिस मेथड का यूज़ किया है समांतर माध्य का यूज़ किया है तो समांतर माध्य का भाग दे दीजिए। तो अपना जो मीन डेविएशन 7.33 आया था उसके अंदर मैंने समांतर माध्य जो कि मेरा 56 था उसका डिवाइड कर दिया तो 0.131 इसका कोफिशिएंट आ गया। तो अभी अपना क्वेश्चन हुआ है कि माध्य विचलन की गणना तो कर ली है, लेकिन अपने माध्य विचलन की गणना को के लिए अपने क्या यूज़ किया है, अपने समांतर माध्य यूज़ किया है। तो समांतर माध्य से माध्य विचलन निकालने के लिए सबसे पहले अपने समांतर माध्य निकाला, समांतर माध्य की वैल्यू आ गई छप्पन। फिर इस छप्पन से अपने क्या किया, डेविएशन अर्थात विचलन निकाला, एक्स को सभी एक्स की सारी वैल्यू को अपन ने छप्पन से माइनस कर दिया तो अपना डी आ गया, और जो डी आया डेविएशन आ गया उसका जोड़ कर दी तो डी की जोड़ आ गई सिक्सटी सिक्स, और सिक्सटी सिक्स के अंदर अपन ने राशियों की संख्या का भाग दे दिया तो मीन डेविएशन आ गया, और मीन डेविएशन के अंदर अपन ने वापस से समांतर माध्य का भाग दे दिया तो कोफिशिएंट आ गया अर्थात गुणांक आ गया। अब इसी क्वेश्चन को अपन को किससे करना है, मध्यिका से, अर्थात अपन को मीन डेविएशन तो निकालना है लेकिन मध्यिका का यूज़ करना है। तो सबसे पहले अपन को मध्यिका निकालना है। मध्यिका निकालने के लिए अपन को जो आंकड़ों को आरोही क्रम में या अवरोही क्रम में जमाना है। मैंने यहाँ पहले से ही इसको असेंडिंग ऑर्डर अर्थात आरोही क्रम में जमा के रखा है।
आरोही क्रम में जमा दिया है। अब अपन मीडियन कैसे निकालते हैं? मीडियन के लिए होता है N plus one upon two T H term या आइटम। तो अपना एन है नाइन, नाइन में एक जोड़ा तो दस, दस में दो, दो का भाग लगाया तो पाँच, तो अपन को फिफ्थ टर्म का जो वैल्यू है वही अपना मीडियन होगा। तो अपनी फिफ्थ टर्म की वैल्यू क्या है? फिफ्थ टर्म की वैल्यू है फिफ्टी फोर, तो अपना मीडियन हो गया फिफ्टी फोर। अब अपन को विचलन निकालना है, तो x में से फिफ्टी फोर को माइनस कीजिए, सभी x की वैल्यू में से फिफ्टी फोर को माइनस कर दीजिए, तो वो आ जाएगा आपका डेविएशन, वो भी किससे? मध्यिका से विचलन आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने मध्यिका से विचलन x में से m माइनस कर दिया है, चौपन में से ग्यारह, चौपन में से पैंतालीस, चौपन में से फोर्टी सेवन, चौपन में से फोर्टी नाइन, और यहाँ पर फिर अपन ने बीज गणितीय चिन्हों की उपेक्षा कर दी है, मतलब आंसर प्लस में आ रहा है या माइनस में आ रहा है उससे कोई लेना देना नहीं होगा। फिर इसका योग कर दिया तो इसका योग आ गया अपना सिक्सटी फोर। किसका आ गया? ये इसका योग आ गया, इसका योग आया sixty four, sigma D M. अब सिक्सटी फोर के अंदर फिर वही राशियों की संख्या नौ थी तो नौ का भाग लगा दिया, तो मीन डेविएशन आ गया अपना सेवन पॉइंट इलेवन। अब मीन डेविएशन से अपन कोफिशिएंट ऑफ मीन डेविएशन निकालना है, गुणांक निकालना है, तो जो अपना मीन डेविएशन आया, क्योंकि अपन ने इसके अंदर मीडियन का यूज़ किया है तो मीडियन का डिवाइड कर दिया। इसमें अपन ने समांतर माध्य का यूज़ किया था, एवरेज का यूज़ किया था, तो अपने एवरेज का डिवाइड किया था, तो अपना मीन था, मीडियन था अपना फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर का डिवाइड किया तो ज़ीरो पॉइंट वन थ्री टू आ गया। इस प्रकार बच्चों इस वीडियो के अंदर अपन ने देखा कि माध्य विचलन क्या है और माध्य व्यक्तिगत श्रेणी के अंदर अपन माध्य विचलन कैसे निकालेंगे। तो माध्य विचलन का मतलब होता है किसी समंक श्रेणी का पहले तो समांतर माध्य, माध्यक या बहुलक ज्ञात कर लीजिए, फिर उससे उनका विचलन निकाल लीजिए, फिर विचलन का वापस से माध्य निकाल लीजिए, तो आपको माध्य विचलन ज्ञात हो जाएगा। व्यक्तिगत श्रेणी के अंदर माध्य विचलन के को मैंने दोनों तरीके से बता दिया कि समांतर माध्य का यूज़ करके अपन कैसे माध्य विचलन निकालेंगे और मध्यका का यूज़ करके अपन कैसे माध्य विचलन निकालेंगे। तो आज की वीडियो में बच्चों इतना ही काफ़ी है। अगली वीडियो के अंदर अभी मैं और बताऊंगी कि यदि खंडित श्रेणी है या अखंडित श्रेणी है तो अपन समांतर माध्य, मध्यका और बहुलक का यूज़ करके किस प्रकार से अपन मीन डेविएशन निकालेंगे। तो मेरे साथ बने रहिए, मेरी वीडियो को ध्यान से देखिए, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चीज़ों को अच्छी तरह समझिए, वीडियो को पॉज कीजिए, फिर भी नहीं समझ में आता है तो कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपने डाउट लिखिए। Thank you.